Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys, आज हम डिस्कस करेंगे geography मॉड्यूल 32 एंड आज इस सेशन में हम टॉपिक कवर करेंगे ट्रांसपोर्ट सिस्टम। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। Guys, India is vast country extended from Kashmir to Kanyakumari and Kandla to Kohima. ठीक है जी। और वैसे अगर हम बात करें किसी भी देश के लिए ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, चाहे हम इकोनॉमिकल ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें या फिर सस्टेनेबल ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें। ठीक है जी। नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद हमारे देश की गवर्नमेंट एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट करती आई है। जीडीपी से भी बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है हमें ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए, infrastructure के लिए एंड सर्विस के लिए। ठीक है जी। अगर हम बात करें ट्रांसपोर्ट हेल्प करता है in the movement of raw material, fuel, machinery and etcetera. और एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम अगर हम देखें किसी भी देश के लिए, जैसे मैंने आपको बताया बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर हम इंडिया की बात करें तो वेरियस मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हमें देखने को मिलते हैं, लाइक एज जैसे लैंड ट्रांसपोर्ट है, बाय रोड आप चाहे पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करो या फिर अपने पर्सनल व्हीकल का यूज़ करो। रेलवे है, ठीक है जी, पाइपलाइन है, वाटर ट्रांसपोर्ट, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब देखिए इंडिया की जो कनेक्टिविटी है वो हम देखते हैं जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ है, लाइक जैसे चाइना है, म्यांमार है, श्रीलंका है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है और भी बहुत सारे नेशन हैं, उनके साथ तो हम बाय लैंड भी डील कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये हमारे नेबरिंग कंट्रीज है। अगर हमें डील करना है या एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना है यूएसए एंड कनाडा के साथ, तो हम कौन सी बॉडी का यहाँ पर यूज़ करेंगे, वाटर ट्रांसपोर्ट या फिर एयर ट्रांसपोर्ट का। ये एक अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वैसे अगर हम बात करें लैंड ट्रांसपोर्ट की तो 90% हम इसी को ही यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं मैं अभी आपको बताऊंगा। जो एयर ट्रांसपोर्ट है, आपने सुना भी होगा, हमारे देश की गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई थी उड़े देश का आम नागरिक, रीजनल कनेक्टिविटी के लिए, क्योंकि जो लैंड ट्रांसपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। अभी के लिए ट्रैफिक कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है, तो थोड़ा सा ट्रैफिक शिफ्ट करने के लिए हमने एक स्कीम चलाई थी रीजनल पर्पज़ के लिए, उड़े देश का आम नागरिक। सब अच्छे से कवर करेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे सिर्फ रोड। ठीक है जी। टू थ्री सेशंस में पूरा का पूरा हम मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट समझेंगे और जो हमारे देश की गवर्नमेंट ने स्कीम्स चलाई हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के लिए वो भी हम कवर करेंगे। अब देखिए अगर हम बात करें रोड ट्रांसपोर्ट की, तो जैसे ही मैंने आपको बताया एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है सोशल एंड इकोनॉमिकल डेवलपमेंट के लिए और ईजीएस्ट है, चीपेस्ट मीडियम है। बाय रोड हम बहुत ही ईजिली कनेक्ट हो सकते हैं, चाहे हम स्टेट टू स्टेट बात करें या फिर विलेजेस टू अगर हम कनेक्टिविटी करने की कोशिश करें डिस्ट्रिक्ट, या फिर एक जो स्टेट का कैपिटल होता है उसके साथ कनेक्टिविटी करने की कोशिश करें। अगर हम बात करें लाइक एस की जो रोड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, क्या ये डेवलप हुआ था हमारे देश की आज़ादी के बाद? बिल्कुल भी नहीं। ये फिफ्टीन फोर्टीज़ में आ, आपको पता होगा जब मुगल्स यहाँ पर रूल कर रहे थे तो हुमायूं को हटाकर यहाँ पर एक डायनेस्टी आई थी, शेरशाह सूरी, मतलब सूरी डायनेस्टी आई थी, और इनके समय में सबसे ज़्यादा रोड डेवलपमेंट हुई थी। ऐसा नहीं है कि इन्होंने ही रोड डेवलप करी थी, बिल्कुल भी नहीं। इसके एविडेंस हमें हड़प्पा सिविलाइजेशन से भी मिलते हैं, जिसको आप इंडस वैली सिविलाइजेशन भी बोलते हो। एंड जो जीटीआर है, ग्रैंड ट्रंक रोड जिसको हम बोलते हैं, was initially built by Mauryas which was expanded by many other ruling dynasties. But अगर हम बात करें 1540 में जब शेरशाह सूरी यहाँ पर रूल कर रहे थे, तो उनके समय में एक बहुत बड़ा रोड बनाया गया था पेशावर टू कोलकाता, और इसको हम शेरशाह सूरी मार्ग भी कहते थे। लेकिन बाद में ब्रिटिशर्स ने जब रूल करना स्टार्ट करा तो उन्होंने इसको मेंटेन किया और मेंटेन करने के बाद इसका नाम बदल दिया और नाम क्या रखा, ग्रैंड ट्रंक रोड, और आज की डेट में हम इसको जीटी रोड ही बोलते हैं। ठीक है जी। अगर हम बात करें वर्ल्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, India has the second largest road network across the world. ठीक है जी, लगभग 59 लाख किलोमीटर का रोड नेटवर्क है और ट्रांसपोर्टेशन ऑब्वियसली डिपेंड है हमारा 70%, इससे ज़्यादा ही है बट अभी के लिए हम मान के चलते हैं 69, अप्रोक्स अप्रोक्स 70%। ठीक है जी। अब देखिए इंपॉर्टेंस क्या है, डेफिनेटली मैं आपको बता चुका हूँ, विलेजेस को कनेक्ट करता है, इंटीरियर कंट्री जो हमारी है रीजनल कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग करता है। और इंडिया का तो जो रोड नेटवर्क है, आप समझें नॉर्थ से अगर आपको साउथ जाना है तो बहुत ही ईजिली आप जा सकते हैं, ठीक है, या फिर आपको वेस्ट टू ईस्ट जाना है तब भी आप बहुत ही ईजिली जा सकते हैं। एंड रोड हेल्प करता है easy mobilisation of perishable goods like vegetable, fruits, milk. जैसे हमारे जो फ्रूट्स हैं वो आपको पता है हिमालय, हिमाचल प्रदेश और जम्मू एंड कश्मीर से बहुत ज़्यादा आते हैं, लाइक जैसे एप्पल है, तो उसको हम आ, कहीं ना कहीं देखते हैं बहुत ही ईजिली मोबिलाइजेशन हो जाता है हमारा, ठीक है। और रोड हेल्प भी करता है कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ठीक है। और मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, अगर हम आज हम रोड कवर कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में, तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इस ऑब्जेक्टिव को हम समझेंगे। देखिए एक तो हमारे नेशन में जो भी गवर्नमेंट आती है, लाइक एस कोई भी गवर्नमेंट है एक्स वाई जेड, ठीक है, तो उनका मेन एम क्या रहता है, increase connectivity by expanding the road network. मतलब बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लाए जाते हैं, जैसे आपने एक प्रोजेक्ट सुना भी होगा, भारतमाला प्रोजेक्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। और ये प्रोजेक्ट है क्या, अभी हम इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे और काफ़ी अच्छा ये टॉपिक है भारतमाला वाला, इससे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। साथ साथ आपने एक प्रोजेक्ट और भी सुना होगा, S A R D P N E. अब इसकी फुल फॉर्म क्या है, special accelerated road development programme for the north eastern region. जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं हमारे, उनकी कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग करना। <coughs> सॉरी, ठीक है जी। उसके बाद जो हमारा चार धाम महामार्ग विकास परियोजना है और भी बहुत सारी परियोजना योजना है जिसको हम डिस्कस करेंगे। एंड नेक्स्ट है improve road maintenance and safety. जैसे हम देखते हैं बहुत ज़्यादा जो रोड एक्सीडेंट्स होते हैं उनको हम किस तरह से कम कर सकते हैं। जब तक हम रोड की मेंटेनेंस नहीं करेंगे, एक सेफ्टी पर्पज़ के लिए हम उस पर वर्क नहीं करेंगे, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं हम देखेंगे जो एक्सीडेंट हैं वो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसके लिए जितना भी एनुअल बजट रखा जाता है रोड डेवलपमेंट के लिए, तो उसका टेन परसेंट का जो कॉन्ट्रीब्यूशन होता है वो स्पेशली मेंटेनेंस के लिए होता है, ठीक है जी। फिर अगर हम बात करें स्ट्रीमलाइन लैंड एक्विजिशन, जैसे आप मान लो कोई भी एक प्रोजेक्ट चल रहा है, लाइक ऐसे हम हाईवे की बात कर रहे हैं, कोई हमारी आ, मतलब कोई भी गवर्नमेंट हाईवे बनाना चाहती है, अब उसके बीच में कोई ऐसा किसी का लैंड आ रहा है, ठीक है, तो उस लैंड को किस तरह से गवर्नमेंट एक्वायर करेगी, तो इसके लिए प्रॉपर एक प्रोसीजर है। लाइक एज गवर्नमेंट यहाँ पर एक वेब पोर्टल भी गवर्नमेंट चलाती है, लाइक एज भूमि राशि वेब पोर्टल, और एक आप यहाँ पर याद रखेंगे R F C T L A R R, ठीक है, ये एक एक्ट है, इसको मैं बता देता हूँ ये एक्ट क्या है। Right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement, ठीक है, इसको आप एक बार गूगल भी कर लेना। ये एक्ट पास हुआ था 2013 में, ठीक है जी। और एक नेशनल हाईवे एक्ट है जिसके थ्रू हम लैंड एक्विजिशन हमारी गवर्नमेंट बहुत ईजिली करती है, जिन जिसका भी लैंड होता है उनको कंपेंसेशन दिया जाता है, नेशनल हाईवे एक्ट 1956, ठीक है जी। उसके बाद बात करें स्किल डेवलपमेंट, स्किल डेवलपमेंट भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वोकेशनल ट्रेनिंग कोर्स लाए जाते हैं road construction and industrial training institutes में, लाइक इसकी किस तरह से डेवलपमेंट होनी चाहिए। उसके बाद increase emphasis on research and development, ठीक है जी। Enhance R and D, R and D बोले तो research and development on I T enabled traffic management system, ठीक है जी। उसके बाद increase the capacity and reach of public transport, ठीक है जी, कैपेसिटी को इंक्रीज करा जाए, मतलब जो जो रोड है उनकी जो कैपेसिटी है उसको बढ़ाया जाए, लेन वहाँ पर फोर टू सिक्स करा जाए, अगर ज़रूरत है तो सिक्स टू एट या सिक्स एट टू टेन करे जाए। उसके बाद expand the reach of electronic toll collection, आप यहाँ पर फास्ट जो टैग है उसको एक तरह से कंसिडर कर सकते हैं। जो टोल कलेक्शन है वो भी एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक वे में करे जाएं, ठीक है जी। Complete target for rural connectivity, एक प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना प्रोजेक्ट चल रहा है गवर्नमेंट का, जिसे रूरल कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग करा जाएगा, ये भी हम डिस्कस करेंगे आज। उसके बाद है increase technology adoption and seamless movement between traffic modes and transport, ठीक है जी। मेनली जो ऑब्जेक्टिव है रोडवे ट्रांसपोर्ट के वो मैंने आपको बताया, अभी हम डिस्कस करेंगे इनको अच्छे से। <clears throat> अब देखिए नेशनल हाईवे जो है, अगर हम बात करें, ये नेशनल हाईवे आया था 1988 में, ठीक है जी, national highway authority of India.
It tooks the responsibility of national highway. ठीक है जी, वैसे तो 1988 में आया था, लेकिन ये ऑटोनोमस बॉडी बना था 1995 में। जो नेशनल हाईवे हैं वो सारे के सारे डेवलप होते हैं एनएचएआई के अंदर। ठीक है जी, अगर हम बात करें इंडिया में नेशनल हाईवे रोड्स कितनी है, अप्रोक्स अप्रोक्स 2%। ठीक है, आप कहेंगे 2% नेशनल हाईवे हैं तो बाकी, बाकी भी हम समझेंगे। और लेकिन ये 2% जो नेशनल हाईवे रोड है ये ट्रैफिक कंट्रोल करता है, या इस पे जो ट्रैफिक चलता है वो है अराउंड 40%। ठीक है, तो एक बहुत बड़ा ट्रैफिक है जो, अ, इन रोड्स पर हमें देखने को मिलता है, मतलब नेशनल हाईवे रोड्स पर देखने को मिलता है। और अभी के लिए खैर डेवलपमेंट की जरूरत भी है। और अगर स्टेट वाइज आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा लेंथ है नेशनल हाईवे की, वो है उत्तर प्रदेश। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और नेशनल हाईवे के लिए हमारी जो गवर्नमेंट है वो फंड कहाँ से एलोकेट करती है? आपने, अ, टोल प्लाजा डेफिनेटली भरा होगा, अगर आप अपने, अ, ट्रांसपोर्ट पे, अ, विजिट करते हो, कहीं भी आप जाते हो तो आपने टोल प्लाजा दिया होगा, तो उसके थ्रू भी हमारी गवर्नमेंट फंड एलोकेट करती है। साथ साथ जो पेट्रोल एंड डीजल के ऊपर सेस लगता है, ये भी गवर्नमेंट की इनकम होती है नेशनल हाईवे को डेवलप करने के लिए। ठीक है जी, उसके बाद हम बात करें गवर्नमेंट के, अ, कुछ प्रोजेक्ट्स है, like as this golden quadrilateral project. Golden quadrilateral project बहुत ही एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है हमारी गवर्नमेंट का। ये स्टार्ट हुआ था लगभग 2000 पे, ठीक है जी, और, अ, अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी इस समय। ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी जी ही बेसिकली गोल्डन क्वाड्रिलेटरल को लेकर आए थे। ये प्रोजेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट था क्योंकि ये कनेक्ट करता है 4 मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ को, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई एंड चेन्नई। ठीक है, कहीं ना कहीं हम देखें तो इससे कनेक्टिविटी हमारी हो रही है north, east, west and south. ठीक है, एक तरह से हमारा completely north east west south connect हो रहा है। एंड ये 5846 किलोमीटर लॉन्ग प्रोजेक्ट है। लगभग इसमें जो लेन बनेगी 4 और 6 लेन बनेगी। हाई डेंसिटी ट्रैफिक कॉरिडोर है ये, जो कि कनेक्ट करेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया, बिग 4 मेट्रोपॉलिटन सिटीज़। और इसकी, आ, खास बात क्या है आप यहाँ पर समझिए गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट की। <clears throat> जो ट्रैफिक है, अ, लाइक जैसे, अ, कोई भी मूवमेंट करनी है हमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट को लेकर, ठीक है, तो एक रीजनल कनेक्टिविटी होना बहुत ज़रूरी है north east west and south की। ठीक है जी, एंड साथ साथ आप यहाँ पर एक स्टार लगाकर इस पॉइंट को याद रखेंगे कि जो मुंबई पुणे एक्सप्रे-, एक्सप्रेस वे है ये एक first control access toll road है जो कि स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आता है। ठीक है जी, बाकी तो खैर national highway authority of India के अंडर ही आते हैं, लेकिन ये बॉम्बे और जो पुणे वाला एक्सप्रेस वे है ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आता है। बस ये आप याद रखेंगे, कई बार ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद है north south and eastern western corridor. आप देखिए north south and east west corridor को अगर हम बात करें, ये लार्जेस्ट ऑनगोइंग हाईवे प्रोजेक्ट है इंडिया का। ठीक है जी, second phase of national highway. इसमें लगभग कनेक्ट करा जा रहा है। श्रीनगर, कन्याकुमारी, कोची, ये आपने सभी के सभी एरियाज नहीं याद रखने, जस्ट आपको पता होना चाहिए कि हमारी गवर्नमेंट किस तरह के प्रोजेक्ट्स कर रही है और एक आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि कौन से एरिया को कनेक्ट करने की कोशिश कर रही है। जैसे श्रीनगर टू कन्याकुमारी हो गया और इधर से गुजरात से अगर हम देखें कांडला पोर्ट या फिर पोरबंदर पोर्ट टू सिलचर हो गया, ठीक है। उसके बाद नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, यहाँ पर आप दो ही एरिया याद रखेंगे, श्रीनगर टू कन्याकुमारी, इसको हम एक नेशनल हाईवे के नाम से भी जानते हैं, नेशनल हाईवे 44। उसके बाद ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है, ये आप एग्जैक्ट याद रखेंगे पोरबंदर एंड सिलचर। बस ऐसे समझ लीजिए इसको हमने डिवाइड कर दिया north south and east west corridor को, ठीक है। उसके बाद है स्टेट हाईवेज। अब देखिए अभी हमने समझा जो नेशनल हाईवेज हैं, अब स्टेट हाईवे भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर हम समझें स्टेट हाईवे लगभग 4% है, 2% हमने देखे नेशनल हाईवे है और हमारे देश में स्टेट हाईवेज कितने हैं, 4%। और स्टेट हाईवे कनेक्ट करते हैं लाइक एज, अ, जो कैपिटल होती है स्टेट की उसको रीजनल जो डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उनके साथ कनेक्ट करते हैं। अगर हम बात करें हमारे देश में कौन सा ऐसा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा, अ, या लार्जेस्ट लेंथ है स्टेट हाईवेज की, तो वो है महाराष्ट्र, ठीक है जी। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मैं फिर आपको बता रहा हूँ स्टैटिक से ऐसे क्वेश्चंस ही बनते हैं। और <clears throat> जो स्टेट हाईवे है उनको कंस्ट्रक्ट एंड मेंटेन करती है स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है जी। और स्टेट गवर्नमेंट मेनली यहाँ पर सिटीज़ को कनेक्ट करती है। उसके बाद हम देखें डिस्ट्रिक्ट रोड्स, डिस्ट्रिक्ट रोड्स भी एक तरह से कनेक्ट करे जाते हैं, लाइक एज यहाँ पर भी स्टेट गवर्नमेंट का ही रोल होता है, ठीक है। और, अ, जो मेनली हमारे विलेजेस होते हैं और जो डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उनको कनेक्ट करती है स्टेट गवर्नमेंट। वैसे रूरल रोड्स भी हैं, रूरल रोड्स डायरेक्टली कंट्रोल में आते हैं ग्राम पंचायत के। और यहाँ पर हमारी गवर्नमेंट की एक स्कीम भी चल रही है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, जैसे कि मैंने आपको बताया था। ये कई एरियाज़ में तो 100% सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर ही, अ, हर एरिया में ये, अ, सेंटर ही यहाँ पर सारा का सारा स्पॉन्सर करती है, नहीं ऐसा नहीं है। रेशो है 60-40 की, मैं भी आपको समझाऊंगा। रूरल कनेक्टिविटी अभी के लिए बहुत ज़रूरी है और हमारी गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है सभी की सभी जो रूरल एरियाज़ हैं वो कहीं ना कहीं किसी भी डिस्ट्रिक्ट के साथ जो लगते हैं उसके साथ प्रॉपर वे में कनेक्ट हो जाएँ, ठीक है। उसके बाद है नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। ये जो प्रोजेक्ट्स हैं नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, ये स्टार्ट हुए थे 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय में, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है, वो भी अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय में स्टार्ट हुआ था। और लाइक एज जैसे नेशनल हाईवे अभी के लिए 2% है, जैसे कि मैंने आपको बताया टोटल स्ट्रेंथ यहाँ पर ट्रैफिक कंट्रोल का कितना है 40%, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अच्छा, यहाँ पर याद रखना सबसे ज़्यादा रूरल कनेक्टिविटी है लगभग लगभग 70% के आसपास, 70 टू 80%।
ठीक है, यहाँ पर मेंशन भी है। और अभी हमने समझा था कि डिस्ट्रिक्ट सॉरी स्टेट हाईवेज कितने हैं फोर परसेंट और नेशनल हाईवे कितने हैं two percent and district highway कितने हैं अराउंड फिफ्टीन परसेंट, टेन टू फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, तो आपको इस तरह से याद भी रखना है। वैसे ऐसे फिगर्स पूछे नहीं जाते हैं, बट आपको ऐसे क्वेश्चन आ सक आ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवे कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे या सबसे ज़्यादा रोड कंस्ट्रक्शन कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ऐसे क्वेश्चन आएगा, तो आप याद रखिएगा रूरल रोड्स। उसके बाद है भारतमाला परियोजना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। अगर इंडिया के मैप के अकॉर्डिंग हम समझें भारतमाला परियोजना, ये देखिए ये वाला जो रीजन है, लाइक है जो मुंबई वाला रीजन है, यहाँ से आप कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ से ये जितने भी पोर्ट्स हैं या जितने भी ये कोस्टल एरियाज हैं, इसको इस तरह से कनेक्ट करा जाएगा और ये जो एक्सटेंड है मुंबई टू कोलकाता तक, इसको कम्प्लीटली यहाँ से रोड से कनेक्ट करा जाएगा। मतलब जो पोर्ट एरियाज हैं, हमारे कोस्टल एरियाज हैं, और इनके साथ साथ जो भी हमारे लाइक एज नेबरिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी रोड कंस्ट्रक्शन करी जाएगी। मतलब उनके बिल्कुल जो साथ हमारा जो बाउंड्री में आता एरिया, वहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन करी जाएगी। और इसी को हम क्या कहते हैं, भारत माला प्रोजेक्ट। आप देख सकते हैं एक तरह से माला के रूप में ये प्रोजेक्ट आपको देखने को मिल रहा है। डेट्स वाई इसका नाम भी शायद भारत माला प्रोजेक्ट इसीलिए रखा होगा। और ये एक वास्ट प्रोजेक्ट है जो वेस्ट टू ईस्ट एक लैंड बॉर्डर कवर करेगा अराउंड 5300 किलोमीटर का, गुजरात टू मिजोरम, ठीक है, और या आप महाराष्ट्र टू बंगाल कर सकते हैं, ठीक है, Maharashtra to Bengal. Bharatmala phase one का जो टारगेट है हमारी गवर्नमेंट का वो अराउंड है 2022 तक कंप्लीट करना, और इसमें 2000 किलोमीटर की जो रोड है वो यहाँ पर टारगेट रखा गया है गवर्नमेंट का कि जो कोस्टल एरिया रोड है उसको कंस्ट्रक्ट करना। जो भारत फेज वन है इसको कंप्लीट करेगी हमारी गवर्नमेंट 2022 तक, ठीक है जी, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है ये। और जो पोर्ट की कनेक्टिविटी है वो लैंड के थ्रू भी हो पाएगी, ठीक है जी। उसके बाद है, अच्छा इसमें आप कुछ पॉइंट्स याद रखना। It emphasis on the use of technology and scientific planning for project preparing and asset monitoring, ठीक है जी। It calls for seamless connectivity with neighbouring countries, जैसे मैंने आपको बताया जो नेबरिंग कंट्रीज है लाइक जैसे बर्मा है, म्यांमार जिसको आज की डेट में हम बोलते हैं, या फिर बांग्लादेश है, और इसके साथ कनेक्टिविटी करना। भूटान है, भूटान के साथ तो खैर हमारे रिलेशन बहुत ही अच्छे हैं। उसके बाद 24 इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट होंगे यहाँ पर, और मेनली यहाँ पर जो ये रोड कंस्ट्रक्ट करी जाएगी भारतमाला परियोजना के थ्रू, इसमें एक प्रॉपर वे में कनेक्टिविटी करी जाएगी। जो नॉर्थन ईस्टर्न कनेक्टिविटी है उसको कहीं ना कहीं बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, म्यांमार, थाईलैंड के साथ भी जोड़ा जाएगा। थाईलैंड, ये भी आप याद रखना, ठीक है जी। और सैटेलाइट मैपिंग होगी, मतलब जितनी भी अपग्रेडेशन की रिक्वायरमेंट होगी वो सैटेलाइट मैपिंग के थ्रू यहाँ पर देखी जाएगी। उसके बाद है सेतु भारतम स्कीम। जो सेतु भारतम स्कीम है, इसको आप ऐसे समझिए कि जितने भी हमारे लाइक एस रेलवे जो क्रॉसिंग एरियाज़ हैं, जैसे मान लीजिए कोई भी नेशनल हाईवे है और नेशनल हाईवे के बीच में रेलवे क्रॉस कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पर एक्सीडेंट के बहुत ज़्यादा चांस होते थे। जब गवर्नमेंट हमारी चेंज हुई थी 2014 में, तो उस समय गवर्नमेंट का एक मेन एम रहा था, 2016 में गवर्नमेंट ने अनाउंस करा था कि जितने भी नेशनल हाईवे में ये क्रॉसिंग है, रेलवे क्रॉसिंग, इनको हम ख़त्म कर देंगे, जिससे कि बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होने का एक खतरा रहता है, ठीक है। तो ये स्कीम को गवर्नमेंट का एम तो था 2019 तक कंप्लीट करना, बट अभी के लिए मैं आपको कहूँ तो ये मैक्सिमम कंप्लीट हो चुका है, but still loads of pending projects, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कंप्लीट हो चुका है, पेंडिंग है, बट हमारी गवर्नमेंट ने काफ़ी कुछ यहाँ पर काफ़ी एरियाज़ को कवर कर दिया है, मतलब जो ये क्रॉसिंग वाला एरिया था। उसके बाद है green highway plantation transfer transplantation beautification and maintenance policy 2015। ये तो आप समझ ही गए होंगे कि जो हाईवे के ऊपर एक तरह से एनवायरनमेंट पर्पस के लिए और और भी बहुत सारे पर्पस होते हैं, एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, मतलब थोड़ा सा उसको रिड्यूस करने के लिए, और जो डस्ट है एंड साथ साथ समर में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जो हमारे एक तरह से <clears throat> ग्रीन हाईवेज़ हैं, सॉइल इरोशन में भी हेल्प करते हैं, नॉइज़ पोल्यूशन भी कहीं हद तक कंट्रोल करते हैं। तो एक प्लांटिंग करना जितने भी नेशनल हाईवेज़ हैं वहाँ पर आ, उसके लिए एक पॉलिसी आई थी 2015 में, और इसके लिए भी वर्क करा जा रहा है। जितने भी अभी के लिए बजट आता है, लाइक मान लो कि 100 करोड़ का बजट आया, उसका वन परसेंट रखा जाएगा स्पेशल फॉर प्लांटेशन, ठीक है जी। नेशनल हाईवे में प्लांटेशन करा जाएगा, लाइक जितना भी बजट आएगा उसका वन परसेंट, बस ऐसे याद रखना। उसके बाद है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है हमारे देश की गवर्नमेंट की, और इस योजना के थ्रू जितने भी हमारे देश के विलेजेस हैं उनको कनेक्ट करा जाएगा, ठीक है। और गवर्नमेंट यहाँ पर एक इनिशिएटिव ले रही है कि 2022 तक, वैसे तो ये फेज़ वन कंप्लीट हो चुका है, लेकिन गवर्नमेंट का एम है जितने भी विलेजेस हैं उनकी कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग करें, और साथ साथ ये जो मैंने आपको बताया था सिक्सटी फोर्टी रेशो में चलते हैं सेंटर स्टेट में, लेकिन कुछ स्टेट हैं जिनको एक्सेप्शनल में रखा गया है, लाइक एस थ्री हिमालय स्टेट हैं, जम्मू एंड कश्मीर, अभी तो खैर ये स्टेट नहीं है, ये यूटी बन चुका है, तो यूटी के लिए अलग से यहाँ पर परियोजना है, और हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, वहाँ पर इतना ज़्यादा फाइनेंशियल एक्टिविटी होती नहीं है, तो गवर्नमेंट यहाँ पर 90 मतलब कंट्रीब्यूशन करती है सेंट्रल गवर्नमेंट 90 परसेंट का, और 10 परसेंट स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करती है। वैसे आपको पता होगा जो हमारे जो बॉर्डर वाले एरियाज़ हैं, लाइक जैसे हमारे लद्दाख वाला एरिया है, या फिर हम बात करें उत्तराखंड वाला एरिया है, नेपाल के साथ बॉर्डर टच करता है, हमारा चाइना के साथ बॉर्डर टच करता है, तो वहाँ पर जो रोड कंस्ट्रक्शन होती है वो होती है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी बॉर्डर में रोड की कंस्ट्रक्शन है वो इन्हीं के द्वारा की जाती है। उसके बाद है चार धाम हाईवे। चार धाम हाईवे ये एक कनेक्टिविटी हमारी गवर्नमेंट करना चाहती है, ठीक है जी। उत्तराखंड में बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री को कम्प्लीटली यहाँ पर अच्छे से कनेक्ट करना चाहती है। एक वाइड रोड के पॉइंट ऑफ व्यू से ये हाईवे को एक तरह से बनाया जा रहा है। उसके बाद राष्ट्रीय राजमार्ग जिला संयुक्ता परियोजना, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट परियोजना है और ये भी नरेंद्र मोदी जी के टाइम पे ही आई है, ठीक है जी। 2015 में मोदी जी ने इस परियोजना को स्टार्ट किया था। इसमें क्या है, देश के 100 डिस्ट्रिक्ट्स को चूज़ करा जाएगा। खैर गवर्नमेंट ये चूज़ कर चुकी है, आप ऐसे समझिए कि 100 डिस्ट्रिक्ट जो इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट हैं उनको एक तरह से कनेक्ट करा जाएगा और इसके लिए 60,000 करोड़ का बजट रखा गया है। 100 डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को कनेक्ट करा जाएगा इन द कंट्री. और अब कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल हाईवेज हैं। देखिए स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है कि आप एक बार सभी की सभी देख लेना, बट आपको मैं बता देता हूँ जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ आपने वही करने हैं। नेशनल हाईवे 44 आप याद रखेंगे, it is the largest highway in India that runs from the north to south. आप श्रीनगर टू सिर्फ कन्याकुमारी ही याद रखें, बाकी जैसे वाया हरियाणा, वाया पंजाब, ऐसे आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब एरियाज नहीं याद करने, जस्ट आपको इतना पता होना चाहिए कि साउथ से नॉर्थ से साउथ कनेक्टिविटी है और श्रीनगर टू कन्याकुमारी कनेक्ट कर रहा है नेशनल हाईवे 44। और ये सबसे लार्जेस्ट हाईवे है, इसकी लेंथ भी आप याद रखेंगे 3745 किलोमीटर। उसके बाद national highway 1 and national highway 2, ये भी इंपॉर्टेंट है। और लाइक है जैसे मैंने आपको बताया था कि जो शेर शाह सूरी रोड था या ग्रैंड ट्रंक रोड है, इसको पार्ट टू में अगर आप डिवाइड करो, पार्ट वन है N H one and part second है एन एच टू, ठीक है जी। ये कनेक्ट करता है अमृतसर टू दिल्ली, ठीक है जी, और एन एच टू कनेक्ट करता है दिल्ली टू कलकत्ता, ठीक है जी। इनको अगर हम कंबाइन कर दें तो ये हो जाएगा ग्रैंड ट्रंक रोड। ये जो रीजनल रोड्स हैं ये आप एक बार देख लेना, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद N H three Agra to Mumbai, मैं आपको यहीं बता देता हूँ, एन एच थ्री है Agra to Mumbai, N H four है Thane to Chennai, and N H five है एक कोलकाता में जगह है बहरागोड़ा, बहरागोड़ा टू चेन्नई, ठीक है जी। और नेशनल हाईवे जो सिक्स है ये कनेक्ट करता है हाजीरा, हाजीरा गुजरात में आपको देखने को मिलेगा, और Gujarat to Kolkata. And national highway seven ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आ चुका है क्वेश्चन में, वाराणसी टू कन्याकुमारी, ठीक है जी। और एक तरह से आप एन एच जो हाईवे 44 पढ़ते हो ये इसी में एक तरह से इसको मर्ज कर लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करें हम N H eight Delhi to Bombay, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है, दिल्ली टू मुंबई।
तो ये कुछ नेशनल हाईवेज़ हैं जो आपको याद रहने चाहिए। बाकी आप सभी के सभी नेशनल हाईवेज़ एक बार देख सकते हैं, सारे याद करने की जरूरत नहीं है, जस्ट आप एक नॉलेज को ग्रैब कर सकते हैं और आपको सभी एरियाज नहीं याद करने हैं। लाइक जैसे नेशनल हाईवे सेवन है, जैसे मैंने आपको बताया वाराणसी टू कन्याकुमारी, आपको ये नहीं देखना वाराणसी वाया रेवा, जबलपुर, लखनपुर, सॉरी लख लखनऊ, नागपुर, हैदराबाद, कुरनूल, बेंगलोर, ये सभी के सभी एरियाज आपको याद करने की जरूरत नहीं, इतना ज़्यादा नहीं आपसे पूछा जाता। जस्ट आपको एरिया ये ऐसे पता होना चाहिए कि कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ पर ख़त्म हो रहा है। सभी एरियाज नहीं आपको याद रखने। एन एच एट पर एक बार क्वेश्चन आया हुआ है कि जो एन एच एट है दिल्ली टू मुंबई है, कनेक्टिविटी वाया कहाँ से होती है, तो जो ऑप्शन था वो राजस्थान था। वैसे ये स्टेट में क्वेश्चन आया था, हरियाणा के एक पेपर में क्वेश्चन देखा था मैंने। बाकी ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, जस्ट आपको इतना ही याद रखना है कि कनेक्टिविटी कहाँ से कहाँ हो रही है, ठीक है। चलिए, होपफुली आपको इस सेशन में बहुत कुछ सीखने को मिले मिला होगा। अगर आपका इनकेस कोई डाउट होगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिएगा। Thank you so much. और नेक्स्ट पार्ट जो होगा हमारा नेशनल हाईवे और ट्रांसपोर्ट का, वो हम डिस्कस करेंगे geography सेशन 33 में। तो चलिए तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.